All India माजिली से इत्तिहादुल मुस्लिमीन यानि की AIMIM के सुप्रीमों असादुद्धी नोवैसी ने कोट के फैसले और 32 आरुपियों को बरी करने के फैसले पर हैरानी जताई है हर कोई आज एक दिली तकलीफ और दर्द को महसूस करेगा जो भारत के सम्विधान और भारत के डैवरसिटी भाइचारगी प्लूररिजम पर जिस किसी को आज भी अटूट भरोसा है और यखीन है आज का ये फैसला सी बी आई कोट का भारत की अदालत की तारीख का एक काला दिन है और मैं ये इसलिए कहता हूँ क्योंकि सुप्रीम कोट ने नाव नवंबर को जो सिविल डिस्प्यूट के मुखद मे का फैसला दिया था जज्ज्मेंट में सुप्रीम कोट ने कहा था अंग्रेजी में कहता हूँ कि सुप्रीम कोट ने कहा था कि इट इस एन एग्रेरियस वाइलेशन आफ रूल आफ लाओ और सुप्रीम कोट ने ये भी कहा था कि ये कैलकुलेटड अक्ट आफ डिस्ट्रॉइंग अ पबलिक प्लेस अफ वर्शिप अब हम ये मैं ये समझने से खासिर हूँ कि अगर सुप्रीम कोट ये कहता है कि एग्रेरियस वाइलेशन आफ रूल आफ लाओ तो क्या कोई जादू से मस्जिद को शहीद कर दिया गया था छे डिसंबर को क्या कोई जादू से वहाँ पर 28 और 29 दिसंबर की रात 49 में मूर्तिया रखी गई थी क्या कोई जादू से उसके ताले खोले गए थे जब राजीव गांदी प्रैमिनिस्टर थे इसी लिए मैं कहता हूँ के सुप्रीम कोट ने जो बात कही उसके उसके बर खिलाफ उसके बर खिलाफ आज ये जज्जमेंट आया है और ये मैं कहने पर मजबूर हूँ के वाइलेंस पेस फॉर यू पॉलिटिकली आप अंदाजा लगाईए के अड़वानी की रत यात्रा जहां कहीं भी भारत में गई महाँ पर खुनरेजी हुई मासुम लोगों का खतल हुआ जायदादें जलाई गई कांदान उजड गए बरबाद हुए और आज ये फैसला आता है सी बी आई कोर्ट का जिसमें कहते हैं कि वो स्पॉन्टेनियस नहीं था तो हम ये जानना चाहते हैं कि भाई साब ये कितने दिन कितने महीने लगेंगे प्रिपरेशन के लिए ताकि वो स्पॉन्टेनिस ना हो आप बताएए ना कितने दिन कितने महीने लगेंगे जाए स्पॉन्टेनिस ना हो क्या ये बात सच नहीं है कि उमा भारती ने कहा था कि एक धक्का और दो बाबरी मस्जिद तोड़ दो क्या ने नहीं देखा कि जब बाबरी मज़िश शहीद हो रही थी तो मिठाया बाटे जा रहे थे अड़वानी, मुर्लीमन और जोशी, उमा भारती, ये सब लोग तो मिठाई खा रहे थे, खुशिया मना रहे थे, कैसा ये फैसले पर आजा वा जाती आप, आखिर पैगाम क्या द ना चारे, पैगाम यही मिल रहा है के वाइलेंस पेज, मास वाइलेंस पेज,